पहले देखिए जैसा मैंने का समय समय की बात है पहले सपने में भी किसी को पती के रूप में देख लेते थे तो उसी से विवा करते थे तो उन्होंने सपने में अनिरुद को पती के रूप में देखा अब एक बात बताईए, हम सब साधरन जीव है, संसार में रहते हैं अगर हमें कोई पसंद आता है, शादी करने की इच्छा है दोनों की बाते हो गई, दोनों ने एक दुसरे को पसंद कर लिया दोनों को शादी करनी है, अब अगला स्टेप क्या होगा आपका? बताईए, माता पिता को बताईए, कि वह ऐसी ऐसी बात है, हमको कोई पसंद है, उससे शादी करनी है है न, फिर माता पिता को जचेगा, तो वो दोनों बात करेंगे हर को यही करेगा, पर यह हम साधारन लोग करते हैं, उशा किसकी बेटी है? देटे की थोड़ी हरकते दवाएंगे, उसने रात को सपने में अनिरुद को पती के रूप में देखा, रात तो रात उठा कर ले आए अपरन करकर लेकर आजाते हैं अनिरुद जी का, अब भगवान को पता चलता है, भगवान के रात तो बहु स्विकार है, भेजदो दोनों को पर बाना सुर को तो हातों से मुक्त होना है, उसने का नहीं, आओ, युद्ध करो और ले जाओ भगवान आते हैं, युद्ध आरंबो होता है, युद्ध में पहला तीर ही भगवान चलाते हैं, वो पहले तीर से ही वो एक हजार हातों से मुक्त हो जाता है, दूसरा तीर भगवान चलाए, इससे पहले महादेव जी बीच में आ जाते हैं, महादेव जी कहते हैं, जो करन और पौत्र वधू को अपने साथ ले कर जाते हैं इस प्रकार भवान का भी अप परिवार बढ़ रहा है यहां पर पांडवों ने एक मायावी महल बनवाया बहुत सुंदर तो उन्हों ने अपने भाईयों को बुलाया क्या कर देखो हमने इतना सुंदर महल बनाया है सवाते हैं क्योंकि मायावी महल था दुरियोधन को समझने में थोड़ा समय लग गया थोकर लगती है वो गिर जाते हैं सामने से द्रौपदी जी जा रही थी द्रौपदी जी ने सोचा थोड़ा हसी मजाग करते हैं द्रौपदी जी ने मजाग मजाग में कह दिया वोई बात मैंने कल कही न कई बार मजाग करने में और किसी को ठेस पहुचाने में इनके बीज एक पतली सी लाइन होती है जो हमें दिखती नहीं है और हम उसको पार कर देते हैं द्रौपदी जी ने कह दिया अंधे का पुत्र अंधा हो उसी दिन महाभारत का वीज रोपन हो गया था दुरियोधन वापस आते हैं अपने मामा के पास आते हैं मामा से कहां मुझे उस द्रौपदी से बदला लेना है मामा ने का धृत कृड़ा का खेल करेंगे जिससे बदला लेना है जैसा बदला लेना है ले लेना पासे मेरे वश में है खेला आरंब होता है बीच सभा में खेल हो रहा है अब पासे क्योंकि मामा की वश में है धीरे धीरे पांडव अपना सब कुछ हार भे धन, दौलत, राज्ये, सब कुछ अंत में अब वो कहते कि अब दाव पे लगाने को कुछ नहीं ने अब कहां कहले कौरफ कहते हैं ऐसे कैसे नहीं है अभी तो द्रौपदी बची है उसको दाव पे लगाओ पहले सबको बड़ा क्रोध आता है सब कह रही है क्या बात है लेकिन फिर द्रौपदी जी को दाव पे लगा देते हैं हाल जाते हैं उस समय द्रौपदी जी रजस्वल आवस्था में थी उस समय वो कमरे से बाहर नहीं आती थी कुछ दिनों तक और क्योंकि कमरे से बाहर नहीं आना है जाते हैं द्रौपदी जी के केशों को पकड़ते हैं और खीचते हुए लेकर आ रहे हैं वो बार बार के रही है मुझे ऐसे बार मत लेकर जाओ बार गुरु बैठे हैं राजा बैठे हैं बड़े बड़े लोग बैठे हैं खीचते हुए लेकर आते हैं वीच सभा में पटकत दुरियोधन कहते हैं इसको निर्वस्त्र किया जाए इतना अपमान नारियों का उस समय तक दैत्यों के भी सभा में नहीं हुआ था किसी राप्षस ने उस समय नारी का इतना अपमान नहीं किया था जितना यहां पर राजा महराजा करने थी कहते हैं हमारे धर्म में तो हमने तो बच्पन से या जब से जनम लिया है यहां पर जितने हमने हमेशा से नारी के सम्मान में महाभारत होती देखी है यह मुम्मत्ती लेकर चलना पता नहीं कौन सिखा गया वरना हमने तो नारी के सम्मान के लिए महाभारत कर गी थी सिर्फ नारी के सम्मान के लिए तो महराज खूब रोती है वो साड़ी खीचने लगते हैं सब को पुकार रही है कोई तो मेरी साहता करो सब देख रहे हो बैठकर कोई साहता नहीं करता साडी खीचने लगते हैं कुछ देर तक तो अपने मुख में साडी को पकड़ कर रखती है कितनी देर पकड़ेगी दुश्शाशन कितने शक्ती शाली है जब हार जाती है तब दोनों हाथ उपर उठाती है ए परम पिता परमेश्वर मेरी रक्षा करो हे द्वारी का किनाथ मेरी रक्षा करो हे द्वारी का धीश मेरी रक्षा करो और उसके बाद तो जो साड़ी बढ़ने लगती है बढ़ते बढ़ते कपडों का पहार लग जाता है पर वो साड़ी खतम नहीं हो रहे ठक जाता है दुशाशर पहा सच में पहाड लग जाता है वाँ कपडों का पर वो साड़ी खतम नहीं हो अब इसके बाद भीम बड़े क्रोधित होते हैं भीम कहते हैं कि आज मैं प्रतिग्या लेता हूँ कि ये दुरियोधनी जिसने द्रौपदी के लिए ऐसी बाते कही है मैं इसकी छाती फाड़ कर इसका लहू पियोंगा और ये दुशाशन जिसने द्रौपदी के वस्त्रों को हाथ लगाने की हिम्मत करी है मैं इसके दोनों हाथ उखाड़ कर फेक पेंग लेकिन ये सारी बाते बाद में पहले वनवास होता है वनवास की बाद वापस आते हैं आकर अपना राज्जी मांग रहे हैं दुरियोधन कहते हैं युद्ध करो ले जा अरे तुमने वज़न दिया था कि तुम वनवास की बाद सब कुछ वापस कर दोगे लिखित रूप में कुछ है इसलिए देखिए ये सारी पहले की घटनाएं हैं जो अब हमें सीख देती है इसलिए आज कल हम हर चीज लिखित रूप में रखते हैं कि कौन अपने बाद से मुकर जाए दुरियोधन ने का मुझे कुछ याद नहीं कि मैंने देने का कोई वादा किया था युद करो ले जाओ भगवान के पास पांडव जाते देखिए पांडवों के पास एक ही सहरा है उनको जब कोई परिशानी होती है वो सिर्फ एक व्यक्ति के पास जाते है और वो है इसलिए उन्होंने हर अपनी जंग जीत ली हमारी नजर में तो भगवान लास्ट आप्शन होते है है की नहीं पहले बड़े-बड़े सेठों से मिलो लोगों को फोन करो ये काम कर दो भई वो काम कर दो भई जब सब मना कर देंगे तब भगवान की याद आती है और पांडवों को सबसे पहले भगवान की याद आती है भगवान के पास जाते हैं भगवान शांती दूत बन कर आते हैं भगवान समझाने की कोशिश करते हैं दुरियोदन को दुरियोदन केता है मुझे कुछ याद नहीं अरे मैं युद्ध के बिना सुई भर भूमी नहीं देने वाला आप क्या बाते कर रहे हैं अब भगवान कहते हैं राज जिम्मत दो पांच पांडव को पांच गाउं दे दो इतना तो कर दो ते कुछ नहीं दूंगा मैं दुरियोदन ने का ये सब बाते छोड़िए मैंने आपके लिए छपपन भोग बनवाया है आकर भोजन करते हैं भगवान कहते हैं भोजन किसी कि यहां भी दो ही शर्तों पर करना कौन सी शर्त हैं पहली कि जो भोजन करवा रहा है उसके मन में आपके लिए बहुत प्रेम है यानि वो सच में चाहता है आप उसके घर भोजन करो तो कर ले ला दूसरी आपको बड़ी जोर की भूग लगी है तब तो जहां मिल जाए वहां कर लो बगवान कहते यहां दोनों ही चीजे मुझ इढूआ है यहां पर विदुर जी कि टीव से कहरे हिते के सुना है कृष्णा या है वो घर आजाता तो विदुर जी कहते राजा है राजा से मिलने आया है दासी पुत्र केहां कि वाइगा अरे कोशिष मिश्तों करो विदुर जी कहते हैं ठीक है मैं जाता है विदुरानी ने कहा अगर कृष्ण को साथ लाओगे तो बाजार से कुछ खाने को भी लेते आना गर पे कुछ नहीं है ठीक है विदुर जी जाते हैं विदुर जी का जाना हुआ और भगवान का भगवान दर्वाजे पे खड़े हो गया आवाज लगा रहे हैं विदुर जी अरे कहा हो अंदर नहीं बुलाओंगे क्या देखें ये अपने लोगों की पहचान होती है कोई पराया आजकल आवाजे तो इतनी नहीं देते डोर बेल्स होते हैं गंटियां होती है तो आएंगे जो चो बड़े ही पराय से उसके चुप चाप खड़े रहेंगे एक बार डोर बेल बजाएंगे इंतजार करेगे और यही आपका कोई मित्र होगा तो तब तक डोर बेल से उसका हाथ ने अटेगा जब तक गेट नहीं खुल जाता है यह अपना पन होता है उसको पता है कि आप गेट खुल के चिलाओगे नहीं कि बएक कैसी अरकते कर रहे हैं तो आपको पता है वो वैसा यह नहीं आते यह नहीं करते खूप बाते कर रहे हैं भगवान विदुरानी जी के आती यह कौन आया है जो इतने अपने पन से बुकारवा है विदुरानी बहार आती और साख शाथ दर्वाजे पर भगवान खड़े है आये हम भी प्रातना करते किस दिन हमारे घर भी आ झाल